आज दोस्तों 12 जनवरी 2022 कुछ अहम अपडेट सऊदी अरब की निकल के आ रही है, आपको एक एक करके बताएंगे। आपको वहीं आपको बताएंगे कि सऊदी अरब में संक्रमण हुए 5000 के पार, स्वास्थ्य मंत्रालय का बयान जारी। वहीं दूसरी अपडेट बताएंगे सऊदी में कीमतों में बदलाव, कंपनी ने की घोषणा, कामगारों के लिए जरूरी सूचना निकलने से पहले देखें। वहीं आज की तीसरी अपडेट सऊदी उमरा वीज़ा करने वालों के लिए यह होगी प्रक्रिया, यात्रियों को दिया जाएगा रेफरेंस नंबर। क्या है पूरी अपडेट, बने रहिए मेरे वीडियो पे, आपको बताएंगे एक एक करके आसान भाषा में। जानने के लिए आखिर तक बने रहिए मेरे वीडियो पे। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी पहली अपडेट की तरफ। सऊदी में संक्रमण हुए पाँच हज़ार के पार, स्वास्थ्य मंत्रालय का बयान जारी। पाँच हज़ार तीन सौ बासठ नए संक्रमण दर्ज किए गए हैं, यानी आज आज की बारह जनवरी को सऊदी में पाँच हज़ार तीन सौ बासठ नए संक्रमित दर्ज किए गए हैं। दो हज़ार चार सौ निन्यानवे मरीज ठीक हुए हैं और दो संक्रमितों की मृत्यु हुई है, जिसे मिलाकर अब सऊदी में कुल पाँच लाख तिरानबे हज़ार पाँच सौ पैंतालीस मामले हो चुके हैं। वहीं कुल पचपन हज़ार दो सौ सत्तावन मरीज ठीक भी हुए हैंगे और कुल आठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे संक्रमितों की मृत्यु हुई है। बताते चले कि सऊदी में कुल बत्तीस हज़ार पाँच सौ नवासी एक्टिव मामले हैं। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दाली ने कहा है कि महामारी से लड़ने के लिए लोगों का योगदान अहम है। लोगों को अपने स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि मामले पिछली बार से यानी कि दूसरी लहर से कम घातक हैं। वहीं चलिए बढ़ते हैं आज की दूसरी अपडेट की तरफ।
11 जनवरी 2022 से सऊदी में पेट्रोल प्राइसों में किया गया बदलाव लागू हो गया। दोस्तों, अरामको कंपनी ने इस बात की घोषणा कर दी है। अब ग्राहकों को इस नए फ्यूल दर से खरीदना होगा। वाहन चालकों को यह सुझाव किया दिया गया है कि वाहनों के लिए उपयुक्त फ्यूल का ही इस्तेमाल करें।
क्या होंगी कीमतें, आप जैसा कि देख सकते हैं स्क्रीन पे आ रहा होगा, वीडियो पोस्ट करके आप देख सकते हैं। वहीं चलिए बढ़ते हैं आज की तीसरी अपडेट की तरफ।
सऊदी मिनिस्ट्री हज एंड उमरा ने बताया कि विदेशियों को उमरा करने के लिए कुछ चुनिंदा प्रक्रिया का पालन करना जरूरी होगा। वहीं ट्वीट के माध्यम से अधिकारियों ने इस बात की जानकारी दी है। इसके लिए उमरा वीज़ा जारी करना ज़रूरी होगा। वहीं बताते चले कि सबसे पहले उमरा पोर्टल पर लॉगिन करना होगा। मंत्रालय के द्वारा मान्यता प्राप्त एजेंसी या कंपनी की मदद से अपना मनपसंद प्रोग्राम चुनने के बाद ही रकम अदा करना होगा। इसके बाद ही return ticket, medical insurance policy आदि की भी ज़रूरत होगी। उमरा यात्रियों को एक रेफरेंस नंबर दिया जाएगा, इसकी मदद से वह उमरा वीज़ा सबमिट कर पाएंगे। वीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो भाई चैनल पर नए आएंगे वो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे।